अच्छे जिसके आज है माना टॉपिक है ब्रिक्स सबसे पहले इसकी डेफिनिशन क्या है? डेफिनिशन यह ब्रिक इस आर्टिफिशली मेड मैसंडरी यूनिट मॉस्ली इंट्रेक्टांगल शेप यह थे हमार्य इंट्रेक्शन में की हैं इस परसकें रख़ुर्ण ऐल्य वीक्रटांगल हम समय करें अच्छे ब्रिक्स में ущBack here वह थो और जास्य के ब्रिक्स हैं उसको हम जिकर करेंगे अगर हम उसकी शेप लें अगर हम उसकी शेप बनती है उसकी यह जो साइड होती है यह हैडर के लाती है उसकी अभी लिमर पाकितान में प्रिक्स है उसका साइड यहन पे आता है सबसर चार इंच और यह जो साइड है यह स्टेशर के लाती है इसका साइड आता है आठ सही तीन बटा चार इंच पॉनट नो इंच और तीसीर शाइड जो यह होती है इसका जायद बनता है कि पाकिस्तान में दो सरी तीन बटा चार इंच अच्छा नॉर्मली जो हम इसको बोलते हैं वो हम इसको बोलते हैं साड़े चार इंच इसको हम करते हैं तो सेंटर इसके साथ चानल होता है तो सेंटर तो सेंटर इसकी अगर एकृट पड़ी है है जो मुसको बतंग है यहां से लेकि यहां तक जा हम इसकी डिह मह्राइप करते हैं, तोब में सब्सक्राइब जाती है, को सब्सक्राइब उस आधर सब्सक्रामे बंते हैं, कि प्रवाइडर ऑफ ब्रिक्स बनाते हैं, अच्छी ब्रिक्स बनाते हैं, आ il amb уже неew比्क्स, उसक们 और ब्रिक पूरे होते हैं और रिंस वारres है नौर्मल परिक्स पनाते हैं और उनकी स्टेंथ में इशु आते हैं और इसके Sl concluded новые उनकी जो अन्य मोल्ड होता है उसमें फर्ग होते है आज़आ उसके बाद पर अगर हम देखे ना अगर उसकी शेप इस तरीके से देखें अगर इसका टॉप देखें कि यहाँ पे एक डिप्रेशन होता है इस डिप्रेशन को कहते हैं फ्रॉक इसकी रिजन यह होता ही कि नॉर्मली हम जो कंस्रॉक्शन करते हैं इस फ्रॉक को हमारे मेसंज हैं वो डाउन साइड टो कर देते हैं लेकिन इसको उपर की तरह बोना जी ताकि जब उसके पर मॉटर वो मेसंज ले करें तो इसके अंदर मॉटर चला जाए और इसके अपर जो दूसरी लेर आएगी उसका और इसका बांडिंग बेतर हो जाएगी अच्छा मोस्टी ब्रिक्स जो है ना वो क्ले से बनाई जाती है अच्छा उसके ले की क्या कॉंपोजिशन आएगी हम किस योर लेक्चर में डिसकस करेंगे सरे दस जो ना हमारे हाँ जो ब्रिक्स बनाई जाती है सबसे पहरे तो क्ले में बनाई जाती है उसके बाद आ जाती है प्लाई एश में बनाई जाती है फिर उसके बाद आती है कॉंक्रीट में ठीक हो गया जी अच्छा अब सबसे पहले जो मैंने दिकल किया क्ले का क्ले को मेटीरियल जिसे प्रिक्स को बनाया जा रहा है अब इसकी मजीद क्लास्फिकेशन इस लिहाज से होती है जब हम ब्रिक को की जो मेकिंग है उसमें जब हम जाते हैं तो उसमें दो तरिक्से उसको बनाते हैं यानि पहला जो मैटड है उसमें जो ब्रिक बनती है वह है संड ड्राइड और कच्चा ब्रिक्स दूसरी जो है वो है किलर बर्न्ट और और यह दोना तरा माने यूज की पक्का ब्रिक्स यह आम तर्पे जो गूञ्मन्न की अधारे नमापन पर नॉर्मली इनके जो बुक्स में यूज होती है ताके आपको कर दो सा प्राइल योज वह रागा जाये कि युद्ध यूजेंगे इस डूर्म तर्म T全部 करें जा हैं पी आपक्षब्राइल पर करें तर्म पेलस की विए जाये बिख्तव लागा जाएक है क्ले की प्रिपेरेशन है अब क्ले की प्रिपेरेशन में क्या है मट्टी का हसूल है उसको गूंधना है उसको दियार करना है ये क्ले की प्रिपेरेशन आ जाती है दूसरे नमर पे क्या है दूसरे नमर पे आ जाती है मॉर्डिंग मौल्डिंग क्या ہے ग्ले को विर्पेर कर लिया गौन लिया पर उसको लिख मौल्ड में ढला मौल्ड के बाद उसको जब हम उटाते हैं तो वह प्रिक के कच्छी शेयव में तियार हो जाती है कि तीस्री स्टेज में जब हम उसको तो इस काबिल होती है कि वो के कंस्ट्रक्शन में यूज हो सके अच्छा अब यह जो संट्राइड यह अच्छा प्रिक्स हैं यह क्योंकि स्ट्रेंथ में इतनी ज्यादा बैतर नहीं होती हैं तो यह यूज होती हैं कि यूजिस जो है न वो और टैंप्रेडी स्ट्ट्चर्ट्चर्ज में क्या चीज़ आ जाती है जैसे को क्या यह अधिय हों सकते हैं कि वह स्ट्रक्शर करना लगए पहले केम्पिंग करनी हैं मटीवरी लगार अंच्छा प्रिक्स है यह उसकर सकते हैं पिर यह को जाम्नों का अच्छिए को बनाना एंगने का उंक कर जल से लायने की बनान यूजिस का तर सकते हैं अच्छा इसके डिस्ट्वांटिजी इस क्या होते हैं सबसे पहले तो यह है कि यह वाटर रिजिस्टन नहीं है यह कह सकते हैं लो वाटर रिजिस्टन है यह पानी के इसकी जो है सस्टेनेबिलिटी इतनी बैतर नहीं है बारिश होती है यह प्लड आता है तो यह अपने आपको सस्टेन नहीं कर पाएगी और लूज हो जाएगी और वो अमारत गिर जाएगी इसी वज़े से इस पर्मन अमारत में ये पर्मनेंट स्रॉक्टर में इसको यूज नहीं करते हैं अश्टा दूसरे नबर पे तो हमारी ब्रिक आ रहे हैं कि वह अधी किलन बर्ण्ट और पक्का ब्रिक्स ठीक हो गया है इसके बनाने के स्टेजिस क्या है पहली स्टेजिस तो हुई है जो संड्राइट की यह कचा ब्रिक्स की यह नी के प्रिपरेशन प्रिपरेशन ऑफ क्ले इसमें क्ले का हसूल भी है बाद अगत खेतों में से उठानी पड़ती है खेतों से मुठा के लाते हैं जो किलम की जगा होती है यह वहां पर करीब में मट्टी अवेलिबल नहीं होती बाद वकाद काफी दूस से तंपर ट्रक्स के जरीए लाई जाती है तो इसका प्रिपरेशन में यह तीनों चारों प्रॉसस आ जाएंगे यह उसका इक्वायर करना और उसको बाद उसको प्रिपेर करना फिर नेक्स टेट जो इसकी आ जाती है वो है इस मोल्डिंग मोल्डिंग में उसका प्रॉसस है मट्टी को बोन लिया तियार कर लिया मॉल्ड में डाला मॉल्ड को उटाया नीचे से मटी और आइट कच्छी आलद में तयार होगी तीसरी स्टेज में फिर वही आ जाएगा संड्राइंग संड्राइंग में हम इसको दूप के में सुखने के लिए छोड़ देते हैं दो चाह दिन में ड्राइब हो जाती है उसके बाद पर चौती स्टेज आती है कि डिपोजिटिंग के लाइब हम इसको बट्टे में पकाने के लिए रख देते हैं अच्छे के लिए प्रॉसेस होता है वह एक लाइदा से वीडियो बनाएंगी उसमें आपको यह समझने में असानी हो जाएगी कि लन में क्या प्रॉसेस होता है तो वह एक पूरा सरकल चलता है आग का बोल गुंगती है इंटे पकती जाती है दूसरी साइट से निकास ही यह उनका त्यार होके निकती रहती है अच्छा कि लन के जो प्रॉसेस होता है उसमें तीन तरह की इंटे हैं हमें हासिल होती है सबसे पहले 1st Classics 2 2 2 2 3 3 3 2 1 1 2 1 2 2 2 1 2 3 2 3 3 1 1 1 1 2 1 1 1 1 2 2 2 2 1 2 1 2 1 1 1 1 2 2 2 1 1 2 2 1